सब्सक्राइब कीजिए, लर्न बेसिक्स को और बेल ऐकन को दबाईए, कुछ नया सीखने के लिए तो फ्रेंड्स स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का मैं हूँ विश्वो तो आज के इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि Microsoft World में और यहां पर टेक्स नहीं है अगर हमें यहां पर टेक्स लाना है, यानि कि चारो तरफ टेक्स रैप करना है उसके लिए में क्या करना होगा? Image को Select करने तो बीच में बीच पर बीच में पर लिए ऊपर दिखाई पढ़ना इसका मत्तब लिए Image Select होगई उसके बाद हमको जाना है उपर के रिबन में लेयाउट टैब में यह रहा लेयाउट टैब इस पर क्लिक कर दीजे लेयाउट टैब पर जब आप क्लिक करेंगे तो यहां देखिए यहां पर हमको option मिलता है wrap text का लेकिन ध्यान रखिएगा यह option तभी आपको पूरी तरसा विजब होगा जब image आपकी select होगी अगर माल लीजे कि मैं selection बाहर से हटा देता हूँ तो इस देखिए यह enable नहीं दिखाएगा अभी enable नहीं दिखा रहा है अब जब मैं वापस से image पर click करूँगा तो यह देखिए यह एक्टिबेट हो गया यह नहीं कि enable दिखा रहा है ठीक है बस इस पर click कर दीजे और यहां पर हमें यह वाला option लेना square वाला ठीक है तो जैसे हमें देखिए square पर अपना cursor ले जाके रखा चारों तरफ देखिए text आ गया बस इस पर click कर दीजे और आप देखेंगे image के चारों तरफ text आ गया ठीक है तो इस तरीके से हम image के चारों तरफ text wrap कर सकते हैं Microsoft Word